ही गाईज मैंने मिस गौरफ चौधरी और वाचिंग मिस्टर गौरफ तो दोस्तों कैसे आप लोग आई हो पाप सभी बहुत याद आच्छ होंगे तो कैस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्रिपल लाइटी हैदराबाद की तो कैस मेरे पास कुछ ऐसे कवेंट आ रहे थे जिसमें बच्चे पूछ रहे थे कि भीया मुझे ट्रिपल लाइटी हैदराबाद की कट अफ बता दो और काफी सारे वच्चों ने पूछा तो मैंने सुचा उनको इंडिविजुली मैसेज करने के वजाए मैं इस पे एक सेपरेटली वीडियो ही बना दू तो कैसी यह मैं वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ जिसमें मैं ट्रिपल लाइटी हैदराबाद की कट अफ बताऊंगा आपको मैं 2019 की कट अफ बताऊंगा जो की परसेंटाइल और रैंक के बेसिस पे थी तो कैसी वीडियो को पूरा जुरूर देखना और अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली सबी वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे तो चली वीडियो को शुरू करते हैं तो कैसी ट्रिपल आइटी हैदराबाद जो है वो टूटल पांच राउंड करवाये थे इसने 2019 का अंदर में तो कैसी राउंड वन टू राउंड फाइव तक के मैं आपको सारे राउंड की कट आफ बताऊंगा एक एक करके हम राउंड वन से स्टार्ट करेंगे और राउं जैसे कि आपको पता है दो ब्रांच हैं एक इसमें की एक CSE और दूसरा ECE है जो कि जाज़तर बच्चे लेना प्रिफर करते हैं तो कैस अगर आपको कंप्यूटर साइंस एंड इंजिनेरिंग चाहिए तब आपकी जो परसेंटाइल 2019 का कोडिंग होनी चाहिए वो एप्रॉक्स 99.95% होनी चाहिए 99.958238 आप पूरा पढ़ सकते हो इतनी परसेंटाइल आपकी मिनिमम होनी चाहिए तब आपको यहाँ पे एडमीशन होगा यह राउंड वन का है और आपकी जो रैंक होनी चाहिए वो 573 होनी चाहिए impossible नहीं है possible तो है लेकिन काफी लगता है इतना रैंक लाने के लिए ठीक है ना तो अगर आपको यहाँ पे ECE चाहिए तो आपकी परसेंटाइल जो होनी चाहिए वो 99.929344 यह या फिर इसके अंडर होगी तब आपको यहाँ पे यह मिल जाएगा और बात करें अगर रैंक की तो 941 यहाँ पे आपको ECE च चाहिए थी तब यहाँ पे आपको मिलता 99.91 परसेंटाइल पर और जो कि आपका रैंक हो जाता है 1059 1059 पर आपको यहाँ पे CSE मिल जाता और अगर आपको चाहिए थी ECE तब आपकी रैंक अगर कहीं 1676 यानि 1676 के अंडर है या इतनी है तब आपको यहाँ पे मिल सकता था अब बात करते हैं round 3 की अगर आपको round 3 के अंदर यहाँ पे admission लेना है तब यहाँ पे आपकी percentile 2019 के अंदर कितनी होनी चाहिए थी 99.91 1160 अगर आपकी rank है तब आपको यहाँ पे CSE मिल जाता and communication engineering की तब यहाँ पे आपकी percentile होनी चाहिए थी 99.84 और आपकी जो rank होनी चाहिए थी 1941 तो guys देख सकते हो rank काफी जादा high है अब बात करते है round 4 की तो guys round 4 के अंदर जो CSE का था 99.90 और अगर rank की बात करें तो 1187 अगर ECE की बात करें तो 99.79 और rank की बात करें तो 2500 02 तो यह आपका rank था अगर आपको ECE और या फिर CSE चाहिए थी तो आप इन सभी का screenshot जरूर ल तो नीचे comment section में मुझसे पूछ सकते हो मैं आपको reply जरूर दूँगा ठीक है आपको जो भी query हो नीचे comment section में पूछ लेना फिर इस वीडियो को यार एक like जरूर करना अगर बहुत ही hard work लगता है एक वीडियो बनाने में आपको पता है तो please guys इस वीडियो को like जरूर करना एक like करोगे तो हमें भी थोब बहुत motivation मिल जाएगा और अगर आपके पास थोड़ा भी time हो तो अपने दोस्तों के साथ share जरूर कर लेना ताकि उन्हें भी पता लगे कि triple IT है दराबाद का cutoff कितना high जाता है तो चलिए आप बात करते हैं round 5 की अगर round 5 की बात करने से पहले इस वीडियो को आपने like नहीं किया ना तो यार आपने मतला इसका मतला आपको वीडियो पसंद नहीं आई है अगर वीडियो पसंद आई है तो नहीं पसंद आई तो dislike करो ठीक है जरूरी नहीं है like करना अगर पसंद नहीं आई तो आप dislike कर सकते हो ठीक है ना dislike करो लेकिन कर के ज़रूर जा ना कुछ ना कुछ ठीक है आप बात करते है round 5 की तो guys round 5 के अंदर अगर आपको computer science and engineering चाहिए थी तो इसकी जो rank आपकी थी वो थे 1187 और अगर बात करें इसकी percentile की तो 99.90 यहां का percentile था अगर आपको computer science and engineering चाहिए अगर आपको ECE चाहिए तो यहां की जो rank गई थी वो 2845 2845 आपका यहां पर rank होना चाहिए था या फिर इसके अंडर और अगर आपको percentile में जानना है तो अगर आपकी percentile 99.76 थी तब आपको यहां पर सकता था admission तो guys यह था 2019 का data I hope आपको यह चीजे पसंद आई होंगी और guys 2020 के अंदर भी semi data होने वाला है यानि semi percentile रहने वाली है और semi rank रहने वाली है थोड़ा बहुत ही variation आ सकता है जादे जादे 10-15 rank का तो अगर आप जाना चाहते हो इस college के अंदर और एक CSE branch लेना चाहते हो तब आपके दिमाग में एक बात clear cut होनी चाहिए कि मुझे 1K के अंदर यानि 1000 के अंदर rank लाना है अगर आपकी rank 1000 के अंदर आती है तो आपको 100% यहाँ पे CSE मिल जाएगा अगर आपकी rank 1000 के उपर आती है यहाँ 2000 के आसपास आती है तब भी आपको यहाँ पे ECE मिल सकता है लेकिन आपकी rank अगर 3000 4000 5000 आती है तो कुछ कह नहीं सकती मिलने के chances तो चलिए मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में